नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शुभी आपके साथ। रंग में भंग, ये कहावत तो आपने जरूर सुनी होगी और ऐसा ही कुछ हुआ Punjab के तरन तारन में। दरअसल दूल्हा-दुल्हन मैरिज पैलेस पहुंचते हैं शादी करने के लिए, लेकिन शादी से पहले ही उन्हें मैरिज पैलेस के बाहर इंतजार करना पड़ता है, क्योंकि अंदर तो बिल्कुल मिर्जापुर वाले स्टाइल में सीन चल रहा था। जी हाँ, दूल्हा-दुल्हन हॉल के बाहर इंतजार गाड़ी में कर रहे होते हैं और अंदर पुलिस और अपराधी एक दूसरे से गोलीबारी कर रहे होते हैं। क्या है पूरा माजरा, आपको बताते हैं। एकदम मिर्जापुर वेब सीरीज स्टाइल में पुलिस और बदमाशों के बीच अचानक गोलीबारी होने लगी। दूल्हा-दुल्हन बाहर गाड़ी में बैठकर इंतजार करते रहे और अंदर से गोलियों की आवाज बाहर आती रही। दरअसल Punjab के तरन तारन में जब एक दूल्हा-दुल्हन शादी की रस्मों के बाद बाकी कार्यक्रम के लिए हाईवे पर स्थित मैरिज पैलेस माहिर रिजॉर्ट के बाहर पहुंचे तो उन्हें पुलिस ने अंदर जाने से रोक दिया। पुलिस ने पैलेस को चारों तरफ से घेर लिया था क्योंकि अंदर पांच लुटेरे छुपे हुए थे। वो लगातार गोलियां चला रहे थे। इसके जवाब में पुलिस भी फायरिंग कर रही थी। जब पुलिस लुटेरों का पीछा कर रही थी तो वो भागकर मैरिज पैलेस में पहुंच गए। उनका पीछा करते करते पुलिस भी मैरिज पैलेस के अंदर जा पहुंची और वहां पर तीन घंटे तक लुटेरों और पुलिस के बीच मुठभेड़ होती रही। तरन तारन के एसएसपी ध्रुमन निबेलन खुद घटना स्थल पर पहुंचे और ऑपरेशन का जिम्मा संभाल लिया। आखिरकार पुलिस ने एक बदमाश को एनकाउंटर में ढेर कर दिया, जबकि चार अन्य हत्थे चढ़ गए। पुलिस ने इस दौरान अस्सी राउंड फायरिंग की। दूसरी तरफ दूल्हा-दुल्हन फूलों से सजी गाड़ी में बाहर बैठकर इंतजार करते रहे और अंदर से गोलियों की तड़तड़ाहट की आवाज आती रही। इस दौरान बाराती मैरिज पैलेस के बाहर टहलते नजर आए। दुल्हन के दादा मन्ना सिंह ने बताया कि उनकी पोती की शादी का कार्यक्रम इस मैरिज पैलेस में होना था, जिसके लिए उन्होंने काफी पहले ही बुकिंग कराई थी, लेकिन जब वो मेहमानों के साथ यहां पहुंचे तो दूसरा ही मंजर दिखाई दिया। पैलेस के बाहर गोलियों की आवाज आ रही थी और वहां पुलिस वालों की भारी मौजूदगी थी। तो वाकई जैसे वेब सीरीज मिर्जापुर में एक सीन था, ठीक वैसा ही कुछ Punjab के तरन तारन में मामला सामने आया है, जहां दूल्हा-दुल्हन मैरिज पैलेस के बाहर गाड़ी में इंतजार करते रहे और अंदर से गोलियों की तड़तड़ाहट की आवाज आती रही। और आपको बता दें कि इस दौरान पुलिस ने अस्सी राउंड गोलियां चलाई और एक अपराधी ढेर भी हुआ। आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।